हेलो स्टूडेंट्स, मैं संदीप सिंह वेलकम करता हूं आपका Magnet Brains Hindi में, जहां पर मिलता है आपको free education from class six to twelfth. मतलब यहां पे कुछ चैप्टर्स देखने के बाद आपको किसी भी तरीके का कोई सा भी सब्सक्रिप्शन नहीं लेना पड़ता है, क्योंकि हम आपके लिए लेकर आते हैं क्वालिटी कंटेंट एक्सपीरियंस टीचर्स के साथ, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो जैसा कि हम मिला करते हैं हमारे Physics सब्जेक्ट के साथ, और हम अब डिस्कस कर रहे हैं हमारे चैप्टर नंबर सेकेंड मात्रक और मापन की। तो इस सेशन में हम देखने वाले हैं कि इस चैप्टर के अंदर कौन कौन से वो फैक्टर्स हैं, कौन कौन से वो पॉइंट्स हैं जो हमको डिस्कस करने हैं, ठीक है, क्योंकि यही से स्टार्ट हो जाती है हमारी 11th Physics. मतलब कुछ इस प्रकार कि अब से पहले जितना कुछ भी पढ़ा था वो आपने एक जनरल साइंस पढ़ा हुआ था, लेकिन यहां से अब शुरू करेंगे स्पेसिफिक Physics. जी हां, यहां से इसकी इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि यहीं से शुरुआत होनी है आपके Units की, आपके डायमेंशंस की, आपके मेजरमेंट की। जी, अगर किसी चीज को कहीं पर भी कोई भी परिघटना चल रही है, कोई भी फिजिकल चेंजेस चल रहे हैं, उसको आपने अगर देखा तो देखने के बाद आपके मन में क्या आता है भाई कि ये जो चीज चल रही है इसके पीछे क्या लॉजिक्स हो सकते हैं। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, तो जो कुछ भी हमने देखा उसके लॉजिक्स ढूंढने के लिए हम कुछ सिद्धांतों को, कुछ नियमों को ध्यान में लाते हैं। वहां से हमको मिलती है कुछ गणितीय कैलकुलेशन, कुछ मैथमेटिकल फॉर्म्स, और उन मैथमेटिकल फॉर्म्स में चेंज करके, बदलाव करके हम पहुंच पाते हैं अपने रिजल्ट्स पे, ठीक है। तो आइए ना, चलिए देखते हैं कि वो जो अंक जो मिलते हैं, वो जो नंबर्स मिलते हैं, वो नंबर्स मिलेंगे कैसे, क्या होता है ये मात्रक और क्या है ये मापन, इसकी बात करेंगे हम। तो देखिए, इस चैप्टर के अंदर सबसे फर्स्ट जो इसकी भूमिका है उसके अंदर यही चीज देखनी है कि ये जो फिजिकल वर्ल्ड है, जो भौतिक में जितनी भी चीजें हमने देखनी है वो सब ऐसी घटनाएं होती है जो वास्तव में घटित होती हैं। हमारी पांचों ज्ञानेंद्रियों में से कोई एक उसको सेंस कर पाती है, सिर्फ उन्हीं की स्टडी करते हैं हम यहां पर। तो इसी के दौरान हम देखेंगे कि किस प्रकार से हम किसी भी क्वांटिटी को, किसी भी राशि को, किसी भौतिक परिघटना को माप कैसे सकते हैं, कैसे मेजर कर सकते हैं। क्या वो घटनाक्रम भी मेजर की जा सकती है या फिर सिर्फ उसका फाइनल प्रोडक्ट और उसका जो इनिशियल जिस चीज को हमने दिया था कुछ बनने के लिए, वही दोनों मापे जा सकते हैं। मतलब कुछ ऐसा समझ में आता है हमें कि किसी भी भौतिक मापन के लिए हमको जरूरत होती है कि भाई मापन के बाद में हम लिखें एक नंबर में। अच्छा, बिना नंबर के आपको कैसे समझ में आएगा कि भाई कौन सी चीज की क्वांटिटी कितनी है, कौन ज्यादा है कौन कम है।
तो इसके बारे में, इसकी जानकारी के लिए हमको लिखने होते नंबर्स, और वो नंबर्स आपको सीधे सीधे बता देते हैं कि भाई ये कम नंबर है तो छोटा है, ज्यादा नंबर है तो बड़ा है। फिर उसी को एक्सप्रेस करने के लिए, अब ये नंबर से सिर्फ और सिर्फ हमें कुछ भी नहीं पता चलता, तो उस नंबर को एक्सप्रेस करने के लिए हमको रिक्वायरमेंट होती है Units की, इकाइयों की, जो हमको नेचर बताता है। कुछ इस प्रकार देखिए, अगर जैसे मैंने 5 केजी लिख दिया, आपको ऑटोमेटिकली समझ में आता है कि यह 5 जो है ये एक नंबर है जो मात्रा को बता रहा है, और यहां पे जो केजी लिखा हुआ है ये इसकी इकाई है जो इसके नेचर को बता रही है, इसके प्रकृति को बता रही है। क्या प्रकृति भाई? तो चलिए ना मैं लिखता हूं 6 लीटर। अब आपको समझ में आ गई होगी कि प्रकृति मतलब क्या। मतलब ये समझ में आया ये लिक्विड है, ये कोई ऐसा है जो ठोस है जिसका वजन किया है हमने, जिसके मास की बात की जा रही है। लेकिन यहां पर हम बात करें तो ये किसमें चल रहा है भाई? लीटर में। लीटर का मतलब क्या समझ में आया कि ये लिक्विड है, मतलब इसने नेचर बता दिया और इसने हमको अमाउंट बता दिया। अच्छा, यहीं पे 17 लीटर लिख दूं तो क्या समझ में आता भाई? तो 17 लीटर लिखते के साथ ही आपको समझ में आता है कि क्वांटिटी जो थी वो बढ़ गई, पहले 6 था अब 17 हो गया। ये ज्यादा है ना, ये कम है, मुझे नहीं पता ये क्या है, कुछ भी नहीं पता। तो यही चीज हमको इसके अंदर में डिस्कस करना है कि कैसे ये हमारे दिमाग में आया कि ये नंबर्स आएंगे, ये इकाइयां बनाई जाएगी, तो इन इकाइयों की कैटेगरी कितनी सारी है, ये सारी चीजें हमको इसके अंदर डिस्कस करनी है। तो जब हमने बात करेंगे मात्रकों की तो उसमें एक परेशानी आ गई। क्या परेशानी आई भाई? तो परेशानी ये आई कि हमारे आसपास में अलग मात्रक चल रहे हैं और बाहर देशों से जब हम कम्युनिकेट करना शुरू किए तो वहां अलग मात्रक चल रहा है। इसका क्या मतलब है? तो इसका ऐसा मतलब है कि भाई हमारे लोकल में तो चलता है वजन में पाव, भाई एक पाव दे दो। अब एक पाव कोई सपोज हम मिर्च खरीदने गए, जनरली चलता है उसके अंदर ये हमारा एक यूनिट जिसको पाव कहते हैं, आप कहते हैं एक पाव मिर्च दे दो। अब ये आप तो पाव समझते हैं, आपके पड़ोसी भी पाव समझते हैं, लेकिन हम किसी दूसरे देश में फोन करके बात कर रहे हो, कोई रिश्तेदार हमारा दूसरे देश में रहता हो, उसको हम समझा रहे हो कि भैया मैंने एक पाव ये लिए, ये लिए, वो लिए, व्हाटएवर जो भी, तो उसको पाव तो नहीं आएगा समझ में। क्यों नहीं आएगा समझ में? क्योंकि उसने सुना ही नहीं है ना, उसको पता ही नहीं इसके बारे में। तो आपसिक समझ, आपसिक लेन देन के लिए हमको चाहिए होती है एक ऐसी क्वांटिटी या एक ऐसी मात्रक, या आप ऐसा समझे एक ऐसी भाषा जो हमें भी समझ में आती है और सामने वाले को भी समझ में आती हो। अब हम भैया हिंदी में बोल रहे हैं और सामने वाला चाइनीज हो तो वो मेरी बात नहीं समझ सकता, मैं उसकी बात नहीं समझ सकता हूं। तो इसके लिए क्या चाहिए होगा? तो भाई इसके लिए चाहिए होता है एक इंटरनेशनल लैंग्वेज, जैसे कॉमनली कह सकते हैं इंग्लिश। इंग्लिश ऐसी एक भाषा हो गई जिसमें आप दुनिया के मैक्सिमम देशों में बातचीत कर सकते हैं। वैसे यहां पे आपने पाव बोल दिया, सामने वाला नहीं समझा, तो उसको बोलना पड़ेगा किसमें भाई, एक ऐसी इकाई में जो कि वो भी समझे और आप भी समझे, ठीक है, जिसको इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स कहते हैं हम।
अंतरराष्ट्रीय प्रणाली। अब उसमें क्या हुआ भाई, तो उसमें हमने कहा केजी में मापिए, तो उसको भी समझ में आता है, मुझे भी। अब इसी में आ जाती है किसका भाई, तो मेजरली लंबाई, द्रव्यमान और समय का मापन। अब ये मेजरमेंट जो है एक अननोन क्वांटिटी जिसके बारे में हम नहीं जानते, उसको एक नोन क्वांटिटी से कंपेयर करना ही मापन कहलाता है। क्या समझे भाई, एक ऐसी कोई लेंथ है, एक मान लीजिए कोई ऐसी लंबाई है जिसके बारे में हमको कुछ भी नहीं पता, इंची टेप ले आते हैं। इंची टेप क्या है भाई, तो वो आपकी नोन लंबाई है, पहले से आपको ज्ञात है। वो अननोन की जो अज्ञात थी उसके साथ जो ज्ञात था उसको क्या किया, तुलना किया, कंपेयर किया, इसी कंपैरिजन को मापन कहते हैं। और इसमें हमको अब चाहिए होता है कि भाई जब छोटी लेंथ मापनी हो तो अलग बात होगी, जब बड़ी लेंथ मापनी हो तो अलग होगी, और जब बहुत बड़ी लेंथ मापनी हो तो अलग होगी। अब इन सब में क्या भाई, तो आप जैसे अपने कॉपी में कोई डायग्राम्स ड्रॉ करते हैं तो वो बहुत छोटी लेंथ है, ठीक है। अब उससे बड़ी की बात करें तो भाई मान लीजिए रूम का लेंथ नापना हो, ठीक है, तो एक बड़ी लेंथ हो गई। अब इसके बाद और बड़ी की बात करें तो रोड बननी हो तो वो और बड़ी लेंथ हो गई। कहने का मतलब है कि लंबाई के लिए बहुत बड़ी भी हो सकती है और भी बड़ी कर सकते हैं भाई। आपने रोड की बात करी, एक शहर से दूसरे शहर की बात कर लेते हैं हम, तो एक ग्रह से सैटेलाइट की बात कर लेते हैं, एक ग्रह से दूसरे ग्रह की बात कर लेते हैं, तो ये लंबाई बढ़ रही है ना, ये सब कैसे मापेंगे, ये सब कुछ इसी चैप्टर के अंदर में सीखेंगे भाई। फिर हम सीखेंगे किसका, द्रव्यमान का मापन, कि कैसे किसी चीज का द्रव्यमान निकाला जा सकता है। हम पृथ्वी पर हैं फिर भी हम चांद की द्रव्यमान कैलकुलेट कर पा रहे हैं, हम पृथ्वी पर है इसके बावजूद भी बिना सूर्य पे गए सूर्य से पृथ्वी की दूरी कैलकुलेट कर पा रहे हैं। ये कैसे करते हैं, ये सब कुछ सीखेंगे हम। फिर हम सीखेंगे समय का मापन, टाइम को कैसे मेजर करें। भाई टाइम के लिए आपने जो सुना है वो तो सिंपली सुना है क्या भाई, सेकंड, इसके बाद मिनट्स, आवर्स, और भी कुछ बड़ी units आएंगी जिसमें हम इसको मेजर करेंगे, और छोटी units भी आएंगी, ठीक है। इतना सब कुछ करने के बाद ये सारे Measurements आपको समझ में आया कि हम कुछ रीडिंग्स निकालेंगे, कुछ वैल्यूज कैलकुलेट करेंगे। बट एक समस्या है ना, क्या समस्या है भाई, हम जब रीडिंग कैलकुलेट करते हैं तो बहुत सारी ऐसी परेशानियां आ जाती हैं। जैसे मान लीजिए लैक ऑफ नॉलेज, मुझे नॉलेज ही नहीं कि उसको कैसे रीडिंग पढ़नी है। जैसे जब आप छोटे थे तो आप घड़ी देख करके, कौन सी भाई वो क्लॉक जो लगी है आपके दीवारों पे, उसको देख करके आपका टाइम बता पाते थे क्या? क्योंकि उसमें कई बार को बहुत सारे लोगों के घर ऐसी घड़ी लगी हो जिसके अंदर वो बारह एक दो तीन चार भी नहीं लिखा रहता, सिर्फ ऐसे लाइंस बने होते। अभी वो कैसे टाइम पढ़ा जाए? अभी डिजिटल वाला है उसमें तो सीधे सीधे पढ़ के बताते हैं, लेकिन उसमें कैसे पढ़ा जाए?
तो मतलब क्या है, ये मेरे पास नॉलेज ही नहीं है। भाई घड़ी तो सही टाइम बता रही है लेकिन मेरे पास नॉलेज नहीं है, तो मैं क्या करूंगा, या तो गलत बताऊंगा, ठीक है, या फिर मैं कुछ कह ही नहीं सकता उसके बारे में, ठीक। तो इसी के लिए आ जाती है कि भाई यथार्थता, मतलब शुद्धता कितनी है, यंत्रों की परिशुद्धता कितनी है, भाई आप कितने यथार्थ, कितनी एक्चुअल वैल्यू निकाल पा रहे हैं, कितने एक्चुअल वैल्यू को मेजर कर पा रहे हैं। और इसके बाद आ जाती है यंत्रों की परिशुद्धता। अब भाई यंत्र जो है, जो मशीन आपने लिया है मेजर करने के, उसमें भी तो खराबी हो सकती है ना, उसमें भी कमी हो सकती है ना। आप ऐसा समझिए ना, वो जो बाट होता है उसके बराबर में बहुत सारे लोग पत्थरों का इस्तेमाल करते हैं, उसके इक्विवेलेंट एक पत्थर रख लिया, उसी पत्थर से तौल रहे होते हैं। अब होगा क्या भाई, तो वो पत्थर रोज उसी साइज शेप का तो रहेगा नहीं, क्षरण हो सकता है, कहीं से कुछ टूट फूट हो सकता है, कुछ खराब हो सकता है उसके अंदर, तो भाई उसका शेप सेम नहीं बचा, तो उसका जो वेट है वो हो सकता है कम हो गया हो, ठीक है ना, तो मतलब वो शुद्ध नहीं बचा। तो ये एक बात ये भी देखेंगे कैसे शुद्ध वैल्यू निकालें, ठीक। आगे हम बात करेंगे कि मापन में त्रुटि। अब भाई ये सब दिक्कतें आ रही हैं, मतलब या तो आप कैलकुलेट नहीं कर पा रहे एग्जैक्टली, या फिर आपकी मशीन ही थोड़ी बहुत खराब है। अब जैसे खराब मशीनों के लिए एक और एग्जांपल मैं देता हूं, आपका जो इंची टेप होता है या फिर आपकी जो स्केल होती है जनरली जिससे आप अपने ड्राइंग्स बनाते हैं, उस स्केल में आप मान लीजिए दो से टूट गया स्केल, ठीक है, ऐसा आपका स्केल है और ये ये यहां से ये दो से ये टूट गया। अब इसने क्या किया भाई, तो मैंने एक लेंथ मेजर किया तो वो दस मेजरमेंट आया और टूटा कहां से, दो से। तो वास्तव में मेजरमेंट कितनी हुई, आठ ही हुई ना, क्योंकि शुरू जीरो से नहीं हुआ था। समझ रहे होंगे भाई कि मतलब इसमें जो दिक्कतें आई थी, जो त्रुटियां आई थी, उसको करेक्ट भी कर पाएंगे हम। तो फिर हम देखेंगे क्या भाई कि ये जो त्रुटियां आ रही हैं उसको कैसे करेक्ट करेंगे, कैसे उसका शोधन किया जाएगा। फिर बात आएगी कि जब ये शोधन हो गया, करेक्शन हो गया, सब कुछ हो गया, तो इनमें हमने इस्तेमाल किया था नंबर। क्या इस्तेमाल किया था भाई, नंबर, संख्या। तो वो कौन कौन सी संख्याएं जो हमारी साथ देंगे, हमारे साथ रहेंगे, हमको कुछ एक्चुअल वैल्यूज को बताएंगे, और कौन कौन से ऐसे नंबर्स होंगे जो मेरे किसी काम की नहीं होगी, सिर्फ लिखी हुई है। जैसे बारह रुपए पचास पैसे, आप स्वयं से बताएंगे बारह रुपए पचास पैसे, और अब ये लगाते जाऊं, अब इसका क्या मतलब है, इसका कोई लेना देना है क्या? तो आप कहेंगे नहीं भाई ये बारह रुपए पचास पैसे के बाद, इस नंबर के बाद अब जितने जीरोस लगा रहे हैं इनका कोई औचित्य ही नहीं है, तो ये कोई मतलब ही नहीं है। तो मतलब ये क्या हो गया, ये सार्थक नहीं है ना, इनकी कोई वैल्यू नहीं है, इनसे कोई लेना देना नहीं है, तो ये सार्थक नहीं है। तो हम वो पढ़ेंगे कौन है जो सार्थक होंगे, कैसे कैसे नंबर्स को लिखा जा सकता है।
ठीक है, क्योंकि मैंने शुरू में ही डिस्कस किया है आपके साथ में कि ये हमारी साइंस की पहली क्लास है, साइंस के नर्सरी क्लास है, एबीसीडी सीखनी है। किसकी? साइंस की। हमारी Physics की एबीसीडी सीखनी है भाई, तो ये एबीसीडी ही चल रहा है। हमारी Physics की शुरुआत ही वहीं से होगी कि कोई परिघटना हो रही है, हम उसका अवलोकन करेंगे और अवलोकन के तत्पश्चात उसके लिए एक गणितीय निरूपण करेंगे, मतलब उसको गणितीय फॉर्म में ढालेंगे। ठीक है, आगे बढ़ता हूं मैं जरा। तो भौतिक राशियों की विमाओं के बारे में बात करेंगे। विमाओं से मतलब है कि हमारी राशियां किस पर किस पर निर्भर कर रही हैं। देखिए, सब कुछ सभी चीजों पर निर्भर नहीं करती, आपको भी पता भाई। जैसे एक बात मैं आपको समझाऊं कि अगर मुझे किसी खेत का क्षेत्रफल निकालना है तो खेत के क्षेत्रफल के लिए उस खेत के द्रव्यमान से कोई लेना देना नहीं है, उस खेत में समय से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन वही किसी की चाल निकालनी है तो आपको पता है दूरी बटा समय होता है। तो चाल निकालते समय जब आप बात करते हैं दूरी बटा समय की, तो आपको समझ में आता है भाई कि यहां पे लंबाई का लेना देना है और टाइम का लेना देना है, लेकिन यहां द्रव्यमान की बात करूं तो कोई लेना देना नहीं है। यही को बदल के अगर मैं बात कर लूं वेग में, तो आपको पता है ये विस्थापन बटा में समय, किंतु यही अगर त्वरण बन जाए तो यही विस्थापन रहेगा, लेकिन समय का जो होगा वो वर्ग हो जाएगा। अब क्या समझे भाई, तो ये त्वरण जो है समय पे, समय के साथ में स्क्वायर के साथ में जुड़ा हुआ है, जबकि ये वेग जो है वो सीधे सीधे समय के साथ में जुड़ा भाई, इसमें स्क्वायरिंग नहीं है। बस क्या है, वेग भी इनवर्सली प्रोपोर्शनल है टाइम के और त्वरण भी इनवर्सली प्रोपोर्शनल है स्क्वायर ऑफ टाइम के। तो इनकी भी बात करेंगे, इन विमाओं की बात करेंगे और इन्हीं से हम कुछ सीख पाएंगे कि भाई कितने तरीके के फॉर्मूले होंगे। मतलब आपको घबराने परेशान होने के बिल्कुल भी जरूरत नहीं है भाई, क्योंकि मैंने बोला ना एबीसी सीखेंगे, सात ही हैं यहां पे सिर्फ। आपके इंग्लिश में तो फिर भी 26 लेटर्स थे, या सिर्फ सात हैं और दो और आ जाएंगी सप्लीमेंट्री, तो कुल मिला के नौ, और उन दोनों को अलग ही हटा दीजिए। कुल मिलाकर के मैं सिर्फ और सिर्फ कहूं जो आपके पास में मिलेंगे वो सात। जैसे 26 लेटर्स आपने देखे, उन्हीं 26 लेटर्स को आगे पीछे करके वर्ड्स बनाते हैं, वैसे ही हमारे पास सिर्फ सात फॉर्मूले हैं, सिर्फ सात ऐसी राशियां हैं जिनको हम क्या करेंगे, आगे पीछे करेंगे, शिफ्टिंग शफलिंग, और उनसे हम क्या करेंगे भाई, हम नई नई चीजें बना पाएंगे। ठीक है ना। तो मतलब घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है भाई। इसके बाद इसी में बात करेंगे हम विमीय सूत्र की और विमीय समीकरण की। जिन विमाओं की बात कर रहे हैं इनके सूत्र और समीकरण की बात करेंगे, हम वेरीफाई करेंगे, सेटिस्फाई करेंगे, हम अपने इक्वेशंस को भी ऑलरेडी जो बने बनाए हैं उनको भी हम सॉल्व करके देखेंगे क्या ये विमाओं के साथ में बिल्कुल बैलेंस है या नहीं है। फिर हम बात करेंगे विमीय विश्लेषण और इसके अनुप्रयोग।
फिर आखिरी में यहां पर क्या डिस्कस करेंगे भाई, इसके विश्लेषण को, मतलब इसमें और क्या क्या सी चीजें, कौन कौन से कारकों की वजह से हमें इसको पढ़ना पड़ता है, कौन कौन से ऐसे फैक्टर्स थे जिसके कारण ये फेल भी हुआ, बहुत जगह पे फेल भी हो जाता भाई, ठीक है। और इसके बाद हम देखेंगे इसके यूसेस कि कहां इसका प्रयोग है, कहां इसको यूज कर सकते हैं, ठीक। तो इतना सब कुछ हमें इसके अंदर में देखना रहेगा भाई इस चैप्टर के अंदर। तो हम अपने इस चैप्टर के अंदर इन सभी बिंदुओं को क्रमशः बहुत ही डिस्क्रिप्टिव तरीके से आराम आराम से सीखेंगे, समझेंगे और साथ मिलकर के ये पूरे चैप्टर को ऐसा प्रिपेयर करना है कि भाई अब से पहले इस चैप्टर को किसी ने कभी भी इस प्रकार से प्रिपेयर ना किया हो, ठीक है। क्योंकि यहीं से हमारी शुरुआत होती है और कहते हैं ना, अगर शुरुआत अच्छी हो जाए तो अंजाम तो अच्छा होता ही होता है, ठीक है। तो आगाज अच्छा होना चाहिए भाई, इसलिए हम एक अच्छे आगाज करेंगे। आप बस प्रिपेयर्ड हो जाइए इन सभी चीजों के लिए। करना कुछ नहीं है, सिंपली आपको तैयारी के साथ में रेगुलरली फॉलो करना है बस, बाकी सारी जिम्मेदारी हमारी। आप सिर्फ फॉलो कीजिए, वहां से आपको ये सारे चैप्टर्स के सारे ही की कॉन्सेप्ट्स बिल्कुल फिंगर टिप्स पे होंगे। तो अभी के लिए भाई इस Video को लाइक कर दीजिए, चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए भाई, क्योंकि यहीं पर आने वाला है इस चैप्टर के सारे ही कॉन्सेप्ट वीडियोस। और फटाफट से दोस्तों में शेयर भी कर दीजिए क्योंकि उनको भी ज्वाइन करानी है इसे। तो भाई हमारा जो Magnet Brains है, आपका जो Magnet Brains है, ये लेकर के आता है class seventh to twelfth free online education, quality content and experience teachers के साथ। तो बने रहिए हमारे साथ, हम मिल रहे हैं अपने अगले सेशन में, इस चैप्टर की शुरुआत करेंगे। तब तक के लिए thanks for watching.